हेलो फैंट्स पग्गाय स्मार्ट क्लासेस में आप लोगों का स्वागत है आज हम लोग अपने MP प्लिस कॉंस्टेविल की साइंस की क्लास को आगे बढ़ाएंगे और कैपला की ग्याओं की गति के नियम के बाद पढ़ेंगे लगाते हैं तो हमारी इक्षा होती है को बल लगाने के बाद उस बस्तू की इस्तरी में परीवरतन आए तो परिवर्टन दी आएगा मतलव उसकीस्थति परिवर्तित होगी तो लगागए बल औरु की स्थति परिवर्टन अर्थाथ बस्थापन के गुणनफ़ल को ही हाई आप किसे पहले कहेंगे का Our तो आप लोगो पहले से याद है हमारे ख्याल से के करते हैं तो एक अदेश रासी मिलती है मतलब ये एक अदेश रासी है परिकर तो कार हमारी एक अदेश रासी है इसका ऐसा ही मात्रक क्या है जूल है जो कि एनरजी का मात्रक भी निकलेगा तो आप लोगों को कार का मात्रक क्या है अनि कार का सूत्र क्या याद है बल गुणा विस्थापन तो तो, Newton-meter को ही और एक सब्द में क्या कह सकते है और means j भी कह सकते हैं तो यह आप लोगों को याद रखना है तो बल क्या है? आप किसी वस्तु पे कोई बल लगाते हैं तिक है थीक है तो ठीक है अब चुकि हम लोगों को पता है कि ये कार जो है बल और विस्थापन जैसी दो सदस रासियों गोडन फल है इसलिए स्वैम हो जाता है अदिस इसलिए कार हमारा क्या है एक अदिस अपना स्केलर क्वांटिटी है और आंगे चलते हैं इसका ऐसा ही मात्रा क्या होने का पूल जिसका बिवहारिक मात्स न्यूटन मीटर है आप न्यूटन को भी चाहिए तो अपने मीटर किलोग्राम में तोड सकते हैं बिमे सूत में इस पर हम फिर से चर्चा करेंगे अभी नहीं कर रहे हैं ताकि पहले तो इच्छा हमारी है कि आप लोगों को सारे सूत्र पह तथा विस्थापन S के मद्ध ठीटा कौन बनता है तो हमारा कार का नया बेंजा के सूत्र क्या निकल कि आता है सदिस F गुणा सदिस S मतलब विस्थापन इंटू कॉस ठीटा ठीटा इसका मतलब क्या है को स्री ये कौन कहा बनेगा समझ ये आपने किसी वस्थू को यहां स और सफपित कर बैठें यहां से यहां लेगाया आप तो आपने उस बस्थापन यहां से यहां कर दिये आपन लगाने के बाद विस्थापन लगाया गया बल कि बीच बनेगा जो को वो करना थीटा दा कहलाए आ तो हम लोगों के कारे की मेन इक्षा क्या होती है यह विस्थापन लाना अब लेकन आप लोगों ने कुछ चीज़ें पढ़ रखी है जो कि हमने यहां पर सेयर नहीं की है आप लोगों से लिखके नहीं दी है मतलब पर उससे कॉश्चन बनते हैं तो उस पर हम चर्चा कर लें कौन सी चीज़ की तो आप लोगों को पता है तो ही जाकर लिखते हैं पूरा वोडिक तो भर लिया है यहां के च्छोटे कामों से तो एक चीज़ आप लोगों को मिलती है पर इक्छाओं में कौन सी सूने कार जीरो वर्क कि जहां पर बिचारा कोई व्यक्ति काम करकर के ठक जाता है लेकिन physics बोल देता है कि आपका कार है क्या है सूनने है तो वो कहां से सिद्ध करोगा अब इसी वाले सूत्र से कि जब हमारे लगाए गए बल और विस्थापन के बीच में ठीटा का मान जो है कितना हो जाए सूनने हम लोगा को पता है पूरी की फूरी मैच बी तकार हुनर मिती में पढ़नी है अप लोगों को तो यह प्रसे बोल जाएंगे पूरी की पूररी थ्षापनी की वैल्यूं क्या होती है तो आप सबको पता है कि जी रहे होती है, वोट नाइंटी, वन तो कौसे रह willst घ्या होता है, होता है, तो जब यहाँ पर थीटा की वल्यों आपको नभ्य मिल जाएगी, यहाँ पे हम छोटा सा अंस भी लगा देते हैं, तो हमें यहाँ पर cost 90 मतलब cost theta की जगा पर क्या रखना पड़ेगा जीरो और यह पूरा काम क्या हो जागा आपने बल भी लगाया विस्थापन भी प्राप्त किया लेकिन क्या होगा लेकिन यहाँ पर यह होगा कि आपने चुकी बिस्थापन के जो नीच बिस्थापन और लगाया बल और हुए विस्थापन के बीच नब ने हैं उसका अर्थात लंबवत इंग्लिस में वह लें तो 90 डिग्री एंगल या पर राइट एंगल या पर पर पेंडिकुलर की स्थथी बनती है तो उस स्थथी में हमारा किया गया कार क्या माना जाता है सूर्य माना जात नीचे बाड़ी स्थिती और अंटे में फिस्थती आपने बल यहां पर लगाया कितने अंसका बने गया तो आप बोलेंगे 90 ग्री कौन बने गया। उस कारण से कॉस 90 का मान जीरो होने के कारण कार का मान यदि की 갈 flaps say चीशते हैं पर पहले इस्थिती और इस वाली अ इन्थेए मिस्थिती की बीच कौन बने अब यहां से आप यहां लेडा होगे दूसरा विस्थापन है पर में तो सुर्खार सुरूर हुआ कहां से सामान उठाने से तो सामान उठा के सिर पर रखा मतलब उस वाली प्राणमे की स्थिति और सिर वाली अंते मिस्थिजिये की बीच कौन वन का नब्भ है यह मानते हैं उसी प्रकार से दूसरा एक जंबल आप लोग पढ़ोगे जब कोई बस्तु किसी चीज़ के चारों घुमा जाती मतलब जैसे आप हांत में लेके पत्थर वेसे बांद के घुमा रहे हैं तो उस वाली स्थिति में भी आपके हांत द्वारा कारे क्या होगा जीरो या पर किस शर्से मतलब भृत की पर इस्थित प्रति ऐख बस्तू पर केंड्र से कितने यांश का नंस का कौण बनाया जाता है पिसही कहानी ब्रत की चुज्जा या ब्यास ब्रत की परीधी पर कितने इसका कॉण बनाते हैं मतलब यहां से यहां पहले आप यहां थे गूम घाम के यहां यहां इस परकार से होते रहे तो प्रारामेक इस्ट्री अंतम इस्ट्री के बीच हमेशा कॉण कितने आप यहां से यहां भ कारे की वैल्यू कितनी आती जीरो या फ़र दूसी भी कहानी हमने कई लोगों को पढ़ाते देखा है मांकि वह पूंता सही नहीं है कि जब आप चक्कर लगाते हो जब आप चक्कर लगाते हो मानी आप यहां थे और यहां से घूमके बापस कहा आ रहाए यहां पर तो विस्थापन जो था आपका प्राणब्यक इस्थिति के परिविजन को दिखलाता है तो विस्थापन आपको कुछ नहीं दिखा आप यहीं पर लौट के आ गए तो इस ब आप लोगों को यहां पर घूमने वाले में कि जब भी आप राउंड राउंड गोल गोल किसी जीच के घूमेंगे तो किया गया काले की वैल्ली कितनी वाली जाएगी सूने क्यों कि वहां पर बिर्थ के केंजर द्वारा परिदी पर इतने इसका कॉन बनाया जाता हमें से 90 है और कॉस्ट 90 क्या होता है जीरो तो दूसर सूत्र भी आप लोगों को यार रखना है कि आंगे बढ़ जाते हैं टॉपिक इजी है और इंट्रेस्टिंग है तो ज्यादा समय देना अब हमें उप्यप्त नहीं लग रहा है आसा करते हैं आपको कोई डाउट नहीं और तब को समझ में नहीं आ रहा है वह आप हम लोगों से पूचिये ठीक है उसके लाबा फिरम आप लोगों के लिए इससे इसके बेसे कॉस्टिंस का फरको नय को पीडियेत भी आप लोगों को लब्द कर रहे हैं या फिर आपको मॉड़ल पेपर भी दस बारा कॉस्चन का तो उस करकते समयों बल लगते है विष्ठबन होच अना पता है बैं को मुस्ता नहीं हो शकता है इस प्रकार से आप इक दूसरे को समझा किते हैं ऐगा चाहिए बट तो कार करने की चमता या कैपिसिटी को ही आप क्या कह देते हैं ऊर्जा कह देते हैं तो कोई आपके आप कोई भी काम कर रहा है तो आपके पास काम करने की कितनी चमता है उसी चमता या कैपिसिटी को हम लोग क्या नाम दे देंगे ऊर्जा नाम दे देंगे तो कार करने की चम यह सलिए कार का मात्रक ही जूल का नि उर्जा का मात्रक बन जाता है इस आधार पर कार ही क्या बन जाता है ओर जाएका है जूल हो जाएगा अब आप लोगो पता है जिखती पावान उर्जा सवरूर्जा तो हमने इसके चित्रात्मक प्रद्रशन के द्वारा अधिक सथिक चीजें समझाने की कोशिस भी की जा रही है यहां पर सूरे से लगाता धमाके की रूप में एनर्जी बाहर निकल रही ओर निकल रही यही वाली हो जाएगी अपनों की ताफ द्वार ओर शहें मैं तोण इसके बाहर और जाते हैं और अब क सामने नहीं आयेंगे हम अब क उर् बारे द्वारा जो भी आप काम करेंगे ठीक उस से ओर्जा मिलेगी आपको चैजिक या ठखर्च होगी है मिलेगी हम लोग बोल सकते मां कि और तो उठपन होगी तो उस बार रही आप क्या कहेंगे यांत्रिक उर्जा मतलब मेकनेजम, एनर्जी कहेंगे और जो कि कितने प्रकार की होती है तो आप बोलेंगे ठीक है थोड़ा सा बीपी कम कर लें अपर अपना प्रासरा कम कर लें दिमाग का टॉप एजी हमको जाड़े ही हावी होने की कुछिस कर रहा है आप लोगों के मैटर पर फिर से बोल देते हैं हम लोग जब भी कोई काम करते हैं तो और कि खर्षी पर बलतो लगता है जर्षी होती है लेकिन काम की कौसी गरूप मे कुछ ओर आपको मिलती है मतलब और उ्प्राप्तकीक्षा होती है थीव है तो परिवरतन होगा होगा तो इस वाल पर कोई बस्तो पिंज़गा इसथे मीयो कोई औरस वर्ज़गा तो हो जाएगी तो भूलेंगे इंस्त्रेज उर्जा ऑजाएगी ठीक है तो यह आप लोगों को याद रखना है करने की क्षमता में तो यह आपनों को याद तो चमता उर्जा आंगे जाके पढ़ेंगे दर सकती है और इसका ऐसा ही मात्रक पूरा कारे के जाएंसा सब कुछ कारेकार अदिस था तो ये भी अदिस है इसका ऐसा ही मात्रक जूल क्योंगी कारेका भी जूल था और ये कितने प्रकार की होगी दो प्रकार की स्थजज और गतेज कुछकताब लिखती उधारन तो भी हम सही बोल देंगे कि उर्जा के कितने उधारन मुक्रूप से दो उधारन है आंगे चल देते हैं टॉपिक इजी है इसलिए गती बनाने में कोई हमें मैं तकलीफ समझ में नहीं आ रही है और यह आप लोगों को है तो आप लोगों हमसे संपर्ख बनाईए पक्का मैं बापस आउंगा मतलब मैं आउंगा मैं आउंगा आउंगे चलते हैं गाड़ी चलके हमाँ अजटका सा लगा तो उसको बाद में देखेंगे गतेज उर्जा अब जो बस्तू गती कर रही है तो उसका त्रबमान आप एम माने और जो करें जिसके पास कोई ने कोई बेग होगा तो उस बस्तु की गतिज उर्जा के इक अर्थ क्या है कानेटक एनर्जी ऊपर लिखा भी है वैसे तो के कानेटक एनर्जी का सुथ रिक्या निकल गयाता है बना पॉइंट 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 डालोग यदि आप लोग चाहते हैं इसको सिद्ध करके दिखाएं तो आप लोग हमारे प्रग्रेस्माइट क्लास के ही 11 क्लास की वीडियो देखें वहां पर हम इसको भी सि इंजन वगयरा को उसने कार को किसे में ला दिया है गती में ला दिया है ऐसा में बोलना चाहिए तो काफी इजी टॉपिक है फिर से बोल देते हैं किसी वस्तू में गती के कारन कार करने की चमता आती उसे आप गतेज ऊर्जा कहेंगे पस एक छोटी सी चीज बोलते हम यह चाहिए लोगी क्या है अपने आप में ऊर्जा है अप है अब चाहए हम उससे हमें कोई दिकत नहीं है यह बीण को पता है कार ही क्या है ओर जार है तो यह सब चीजया आपस में कैसे हैं आप लोगों क Gir favorite तो है तो यहां पर जूल है तो इससे भी आप लोग काफी सारे क्वेश्चन कर पाएंगे मतलब कई बार हम लोगो क्वेश्चन मिलेगा गठी करने के दौरा ना आपने कारे किया ठीक है जिससे आपके पास इतना बेग उत्पंध हो गया अब आप बोलोगे सब कारे की सूत में मतलब इसका गढ़ना इस सूत्र से भी कर सकते हैं तो ऐसे क्वेश्चन बना के पकल आएंगे आप लोगों से आप लोगों के लिए आप लोगों से बोलना का लगत्था भीहाल आंगे चलते हैं अगले टॉपिक की ओड जो की क्या है इस्थिज उर्जा पोटेंशिल एनरजी तो जब किसी बस्तू में बिशेस अवस्था मतलब पर दुकी हुई अवस्था गती के कारण गती नहीं बोलना चाहिए बसे दुकी अवस्था या इस्थिज के कारण कारे करने की छमता आ जाती जैसे हम लोग अपने जगा पर लगाता बैठके सोते हैं बैठके लेटके बैठते हैं जो भी खानी थी ठीक हम लोग अप एक जगा पर लगाता बैठे रहते हैं तो हम लोग के अंदर एक नई एनरजी आ जाती है तो बैठे बैठे जो आपने अपने अंदर एनरजी संचि सुर्ज हो रही तो सुवाली उर्जा को अब वोलेंगे। इसवाली ओर्जा कौनसी है तो वापएस आते हैं तो जब किसी वस्तु में विशेस अवस्था या सभ्राइब काण कारे करने की चौता आती तो उसे इस्थरज ओर्जा कहते हैं जैसे कि कि बांध बनाकर एखटा किया पानी बांध बनाकर एखटा गया पानी की ऊर्जा तो सको आप लोग कैसे समझेंगे कि सब पानी तो बहता तो भी उसमें ऊर्जा करेती घो mmues. एक्षा एक तो सब यह थे बना लिए जिससे पानी क्या होगा यहां तक आपने खट्य कbreaker लिया अब दिसी कहाणी क्या लगानी है कि हमारा पानी इतने लेवल से भेह रहा था तो उसके पास आय तब कम था उसके पास आयतन कम था इस कांस उसकी गती के ऐसी थी कम थी तो पानी के द्वारा आप कोई खास बिसे कम नहीं कर पा रहे तो पर से पानी की मात्रा भी कम थी हमने बांध की दीवार बना के यह हमने बनाया बांध हमने बांध की दीवार के पानी बांध की दीवार बना थोड़ा वहत्ता तो उतने जिर्गती से आंगे नहीं बढ़ रहा था तो पानी को जो आप ने रोका उसकी मात्रा बढ़ गए उसके वंदर एनेर्जी भी क्या होगी बढ़ गई पर नीचे आप लोग चाहे जो तरवाइन बगए लगा के उससे क्या बिजली के निर्मार भी कर सकते हैं हम लोगों देखा कि बहुत से बानों पर अब तरवाइन के द्वारा बिजली के निर्मार भी होता है जिसका मुखुद्देश जिर्जुस का कारन क्या होता है बांध द्वारा बनी बांध बनाकर पानी को इखटा करना सेम कहानी किस्की है घड़ी की चावी को जो आप घुमाते हैं तो घड़ी की चावी में आप दूसरा कॉंसर्ट यह लगा सकते हैं पीछे बोला है कि जब कोई बस तू अपनी जगा से लगाता विस्थापित नहीं होती है एक ही दूरी पर बैठी रहती है तो वहां पे इसने कोई काम किया तो उसकार को करने से लगाता विस्थापन आपको देखने को नहीं मिल रहा है वो यह दूसरी कहान यह जो बिवारिक कार्णम ने पीछे प्रतिवीज द्वारा सूर्य के चक्कल लगाने बताया था तो जब उसको एक ही जगा पर लगा के घुमाते रहेंगे तो कारत होगा लेकिन विस्थापन काफी दिल तक यह ऐसी होती रहेगी मतलब इसके पास कोई एनर्जी थी तो वहले एनर्जी का आप लोग कौन सा नाम देतेंगे इस्थाज उर्जा कमानी मतलब तीर कमानी जो धन उसके पास धागा होता है लंबा वला एक दम टाइड बना हुगा वो भी इस्थर दिखता ह लोग उसके पास बहुत से एनर्जी होती जैसे उसके लोग इस पर खींचते हैं तो तार को बनी बाण को या पर तीर को अपनी क्या इस्थर उर्जा प्रदान करता तो वहां पर इस्थर उर्जा बाण के अंदर गटेज उर्जा के लूप में आंगे बढ़ जाती है मतलब मतलब उस दागे के अंदर भी कुंसी उर्जा है तो आप बोलेंगे उर्जा है और तो पर ना तो आपको इहां पर तो इस लाइन को भी थोड़ा संडाने कर लें हर चीज को नीचे को खीचता है लेकर हमने पानी को विद यह नीचे काम किया है तो आप बेंजर क्या है तो आप बोलेंगे p ये मतलब potential nfg पर में जी एच ना कि mdh बहुत चलेगा यह बाबाजी तो यहां पर फेंगे यह है तो म्हीं क्या है तो जिस बस तु समी को बात करें जो हिमारी प्रत्वी है प्रत्वी पर घड़ी जब गड़ी डignant करने बात होती है तो प्रत्वी सथास से आप जहां पर बल लागा रहा है करने वाली हैं तो MGH किसका सूत्र है उर्जा का मसाला भी जो था वो इस्थित्र हो गया हम लोगे मार्केट में ठीक है वाना कि लोगो सब और उर्जा की गड़ना करने के लिए आये हैं तो इसको आपको बस यह अंतर याद रखना है कि जब भी कोई काम करते हैं उर्जा उत्पन होती है तो उसी उर्जा को हम लोग चाहते हैं जैसे हम लोग लगाता पढ़ाई करता हैं तो हम लोग चीजों को समझने की चीजों को याद करने की अधिक समय तक काम करने की चंटा आती है तो उसी चंटा को हम लोग क्या नाम देते हैं उर्जा तो यह बैठके आपके उस समय कौनसी उत्पन होगी इस्तरचे उर्जा बैठके आप इस philosophique से गति करता तो हाथ तो गते उर्जा में हमारे हम चाही हमने बता है आपको दिखाने के ताकि तो आसा फीलिंग रहा कि बान में पानी रोका गया है इसमें कौन सी उर्जा है इसको आप लोग समझें और कोई भी डाउट जो हमसे संब्द करें अभी हाल आंगे बढ़ते हैं और वाफ्टन लुठातiquement तो उर्जा पढ़ने के बाद हम लोग टॉपिक आप मिलता है सभी परिक्षٹ्हों में काफी इंप्पर्टंट भी रहा है हो किछ्ले कोछ सालों में संबेग और ऋर घर संबंध क्या है तो हम लोग को पता है गतेज और को हम लोग क्यी लिखते हैं स संबेग को मणों मोमेंटम से एम ना संक्यत्तो संबेग का संबेऄा बनाया घया तो गते उजा और संबेग के रूप में दिखाएंगे अब तो आपको मिलेगा पी इसक्व्य आपॉन टू एम यह कैसे आता तो थोड़ा सा हम लोग लोग कर लेते हैं किसी प्रकार से कुछ भी नया होता है आपके परीक्षा में तो आपको दिय करना चाहेंगे आप लोग को याद है के यह बराबर क्या होता यह अब लेकिन हम लोगों को एक चीज यह भी याद है कि संबेग जिसको आप लोग यहां पर पी लिख रहे हो संबेग पी बराबर क्या होता है इसको लिखने की जवर्त नहीं है यहां संबेग बराबर क्या था रब्बमान गुणा बेग तो संबेग ब्रावर क्या था कि वल्ल M इंटू V था तो आप लोग ध्यान देंगे यहाँ पर भी M भी है और यहाँ पर भी M भी है बस एक चीज क्या है कि यहाँ पर भी दो बार है जिसको थोड़ा सा एक्स्प्लेंड करके आप लोग कैसा लिख देंगे तो इस वाले M B की जगा पर आप क्या ले आएंगे पी ले आएंगे यह दिखा रहे हैं कि यह सूत्र जो संबंद आप लोगों को लिखा मिलता है किताब में आपनी जो भी चीजें पढ़ रखी हैं पहले से कैसे लिखा मलता है यह कभी कभी हमने देखा कि बीच बीच में इन स्टेप्स का भी यूज आपको करना आना चाहिए इसलिए हम यह बता रहे हैं तो M B क्या हो जाएगी पी और इंटू में है अब लेकिन आप लोग बोलो के सब्सक्राइ इन टू भी मिल गया लेगन आपने ऊपर याद कराया है यह क्या पी स्क्राइब तो हम लोगों को फिर से याद तो है कि पी ब्रावर M B होता हो यहां पर आपको पी स्क्राइब चाहिए तो आप लोग क्या करेंगे इसके बाद बना पॉन टू पी और जो भी लिखा है उसक इससे आप लोग क्या देखेंगे फिर से हमें M से जाब हमने गुणा भाग किया है इस वाली चीज में तो फिर से एक और हम लोगों को M भी दिख गया तो आप क्या करेंगे के बरावर बना पॉन टू और इस वाले M के जगा पर भी लिख देंगे पी तो पी इंटू पी प पहले से वाले M के जगा पर पी आ गया और नीचे M है तो इसी को हम लोग आप इस वाले फॉर्म में जमा के लिख देंगी तो के यी बराबर हो जाएगा बना पॉन टू तो इसका बना पॉन टू नहीं लिखते है अलक्सित इस फॉर्म में लखाना ऐसे लिख देते पी स्क के बापिस उपर बहुँच सकते तो एंसा खेल थोड़ी ने करना है तो कुछ खास नहीं है बस मन था हमारे इस बार बताने का क्योंकि हमारे आप लोग जाके हमारे 11 क्लास के वीडियो में जाके देखो तो कोई देखने वाला तो है नहीं थोड़ा सा यह सिद्ध कर दिया क कि हां में सिद्ध बगार करना आता है और दूसरी बात फिर यह भी कि इस बीज-बीज में आप लोगों को जो स्टेप्स बनी हो कैसे बनती है तो आपको इन छोट-छोटे सूत्रों का उपयोग घुमा फिराके भी करते आना चाहिए तो टॉपिक काफी जी था इसलम ने इ लगबटे में दो गुणा तरबमान अर्थात के यी वरावर पी इसकर अपॉंट्व हैं यह कैसे बनता है तो हम लोगों को जो गते जूर्जा का सूत्रयाद है बन गते जूर्जा वरा बना पॉंट्व इसक्यार में हम लोगों ने एंबी की जगा पर क्या रग दिया पी संबेग है वो लखा आपने आंगे बढ़ गए फिर हमें यहां पर चुकि आप देख रहा है इस रूत में पी स्क्यार से गुणा भाग करके एंबी की जगा पर फिर से एक पी रग दिया हम लोगों को पी स्क्यार मिल जाएगा फिर आप लोग कर सकते हैं थोड़ा वाट भ लगना करने पर चार वन ही कैसे हो जाएगी आपने किसी पहली स्टेप में कही करने यहां धो कोई क्वाहरा है लेकिन नहीं होगी यहां आप P का मान क्या एंदुक्त को दूगना करेंगे जैसे ही आपद दूगना करेंगे तो फिर दो होने कारत मिलने चार के के का माँन है की का माँन धू रखने पर के यह किसा दिखे आपको चार का माँन है सीधा चार दिखेगा तो यह चीज़ इसलिए यहां पर दो की खात के रूप में कितना आएगा आपको 4 जुए तो आपको समझना है थोड़ा सा एक बार फिर से बोल देंगे कुछ अच्छे सब्सक्राइब का नहीं कर पाए यदि पी का मान आप दो रखेंगे तो दो का हो जाएगा बर्ग तो इसकी वैल्ली दो से कितनी हो जाएगा इसी चार एक रखने पर एक ही मिल रहा हम नहीं बोला था रखेंगे तो वह चार होगा क्योंकि आप लोगो समझ में आ रहा दिखवी रहा है कि पी का मान बर्गे के रूप में परिवर्तित कराता है कौन के यह तो तीन रखेंगे जो नो गोना हो जाएगा चार रखेंगे जो इसे कोस्टन आपको बहुत मिलने वाले हैं और पीछे खुला ही रहेगा, खुला ही रहेगा, अब आंगे चलते हैं, कुछ हम खेलने लगे थे बीच में, अगले पॉइंट पर, उर्जा संदक्षन का नियम, जो कि हमाई ख्याल से सब लोगों को याद रहता है, इसकूल लाइफ में हम सब लोगों काफी बार पढ़ रखा कि उर्जा को ना तो नश्ट कर सकते हैं, नहीं उत्पन कर सकते हैं, नहीं नश्ट कर सकते हैं, एनर्जी केन नौट भी फॉर्म एंड केन नौट भी इस्टॉय, ऐसा कुछ इंगलिस में भी बच्चे सा रहाद जब भी उर्जा किसी रूप में, पहले फुर्फ सुषा साब साब को बता दें, जैसे यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि हमने पंकर चला दिया, तो पंक्य के द्वारा बिद्द्द उर्जा को कहने को खर्च किया जाएगा। उस बिद्द्द उर्जा से वहां पर पवव और तो नहीं वहाँ लूज्ट चैंज किया तो ना कर बपन में और यहीं हुआ है पर एक लूज्से दूसरे रूप में परिवर्टित हो गई है साधेन सब्सक्राइब लोग पसंद आए बागी काफी इजी तो ज्यादा इस पर समय खर्च नहीं करते हैं यह सब भी खर्च नहीं हो रही है तो आप बोलते सब परते बोलते बोलते भूंक क्यों लगती है तो भूंक लगने का भी कारण आप क्या से बोल सकते हो यह सरेदी आप लगाता बोल रहे हो लगाता बोल रहे हो तो लगाता बोलने से ध्वनी गूर्जा तो बाहर निकल रही है लेक श्राम होजा, को कभी भी करकार से नहीं किया सकता उसको हम लोग हमेसा एक रूप से डूसरे रूप में कर रहे होते हैं पर समझाने में दिक्कत होती है लेकर होता जाओ हमेशा यह है तो यहाँ पर भी एक छोटा सा इन्वेंटर कौन है तो गूगल देवता से पूछेंगे दिए आपको नहीं पता है प्रती पादक उर्जा सनश्रा के नियम के कौन है तो स्कॉप कमेंट बॉक्स में डालेंगे और हम दोगों से सेयर करेंगे इसी में एक पॉइंट और क्या लिखा थोड़ा सा बस कि जब भी उर्जा किसी रूप में लुप्त होती है तब थीक उतनी ही उर्जा अन्य रूपा में क्या हो जाती प्रतक प्रकट हो जाती है अता है बिस्तविकी संपूर्ण उर्जा का पड़िमार मतलब मेंगनेटिव हम कहीं ने कहीं उतनी ही और रूप में बनती रहती है प्रत्पनाफ होती ही ठीक है तो उसवाल ही एनर्जी तो इस प्रकार से पूरिय विश्यार में नहीं हो रहा है नहीं हो रहा है चाहे आप लोग परेवण के द्वान खाद्य संखला पढ़ने वाले हैं लोग खुद के अपनी घर की खाद्य संखला पढ़े कहीं भी उर्जा जो है नस्त नहीं हो रही होती है वस वो दूसरे रूप में चेंज हो जाती है तो टॉपे कीजी था इसलिए इस यह तमुरह मूरे बना रख साथ हमें के लिए दद्र आप लूगisten की जेक्जी करते यह सभी पर काम करते पहれた है उत्या तो सबसे भिले किस नियम पे काम करेंगे तो आप बोलेंगे उर्जा सनक्ष्ण के नियम पर फिलाइब लगाना है तो नंबर एक पर लखा लगए डायनमो को आप अपने लोकल बर्ड में किस नाम से जाने तो जन रेटर जन रेटर बहुंए जो साधी भगर हमाँ उपयोग होता है और जब कभी हम लोगों के वह बेंड वाजा बजाने वाले चले जाते तो हम लोग किस पर ही डांस करते रहते हैं जन रेटर एक प्रकार का बात जन्स ग्रूप में भी काम करता हम लोगी भारती साथियों में उस पर डांस करने का मज़े ही दूसरा होता है तो डायनमो को यह आप जनरेटर के नाम से जानते हैं अब लोग देखते हैं जनरेटर में एक छोटा सा पंखा घूमता रहता है ठीक है और जब भी कोई चीज घूमेगी मूब करेगी उस घूमने या मूब करने वाली स्थिति को हम लोग किस नाम से दो लेंगे यांत्रिक उर्जा याफ मेकनेजम एनरजी तो यांत्रिक उर्जा को वो किसमें चेंज करतेता है विद्धत उर्जा में ठीक है आंगे जाके हम लोग विद्धत टॉपक में थोड़ी सी चर्चा करें कि कैसे करता है AC DC जो आप लोगों को याद है हलका फुलका तो डायनेमो या जनरेटर यांत्रिक ऊर्जा को बिद्धत ऊर्जा में परीवर्चित करता है यह आपको याद रखना फिर से बोलते हैं जब भी कोई चीज घूमती है जैसे हमारा मुह ही घूमती है भी हमारा जबड़ा चल रहा जबड़ा चलने से वहां पर यांत्रिक ऊर्जा उत्पन हो रही है और वह आंगे जाके किसमें चेंज हो रही है तो आप बोलेंगे बिद्धत ऊर्जा में बाकि हम लोगों के सरी में मुख्रूप से रासनिक ऊर्जा पाई जाती है यह बालौ जी का भी हम umu वह मत्ती लेते हैं कर दो wasकी एला निकाल देंगल देंगे नहीं ज़्यादा ज़्यादा को पता है सबसे ज्यादा उसमा नीले रंगी मोका में देगए छाड़ के हम्म कदेले कि अंगे चलते हैं फिलाट गाने आने बाद में गा लेंगे तो मुंबत्ति काउन सी उर्जा पर काम करते हैं तो आब बोलें रसनेक उर्जा पर तो एक चीज आप लोह को याद राइंद रखना है कि जब भी कहीं पे आग लगती है मतलब कोई चीज जलती है तो जलने के दौरान कौन सी उर्जा उपयोग में लाई जा रही होती है रसने उर्जा अब आप बोलो किसे रसने उर्जा कैसे तो जब भी एक तत्व मतलब एक रूप से रूप में चेंज हो रहा होता है तो वहां पर हम लोग क्या बोल देंगे रसने उर्जा उपयोग में आ रही हम लो कावन और हड्रेन जैसा ही कमपाउंड है तो यह दोनों वहाँ पर एक खट्टे थी लेकिन जब इसमें आग लगती है तो कावन गैस क्योंकि बाहर की अक्सिजन से क्रिया करेगी और हड्रेन सायट हो जाती है तो आप ने वहां पर रासने जो यूगिक थे वह अलग-अलग प्रकार की यूगिक को में कनवर्ट होने लगे मतला वहां पर कौन सी एनर्जी काम कर रही थी और उस वाली उर्जा से आप लोग यहां फिजिक्स में भी काम में आएगा तो जब भी कहीं पर आग लगती अर्था वहां पर रसनेक उर्जा काम कर रही है और रसनेक काम करेगी तो जो आग लगती उससे प्रकास विद्पन होता गर्मी भी मिलती है तो मुम बत्तिस हम लोग देखते हैं जब लाइट चलिय उसमा का तो आज के समय में मोश्री प्रकास के रूप में तो कम परीवर्थित करती है तो काफी हमको जारी लंबा ले गए वह हमें आपको यह रसानिक ऊर्जा पर बोलने आपको आगा लगते समय बांकि इन दो चीजों की क्रिया करते समय तो आपको पक्का समझ में आएगी, माक्neu phone को इसको किया करता है, हम लोगों की मुह से नकुल रहाने ध्वनि चेंज कर रहने कि हूं को, भी सबने देख रहना से III44 तो सचार्शा में रहते हैं, तो सागर सेहमें हम लोगए लोग बुंदेली भासा में लाओडी स्पीकर को चुंगा नामसे जाना था इस परकार न मठैसी बना रहता है आप कुछ लोगों के चित्ष देख रहा को इसका सायद इसको खिसको कि यहाँ पचित्व ना देते हैं यहां से आवाद निकलती है ऐसी बागवत का बचा है बगी गरों पर इस प्रकार से इसका उपेगोना बंद हो गया है अब तो लोग लोग अपने जो बाक्स बगर है सांड बॉक्स उनको भी लुडियूसका उप्योग क्या है सब्सक्राइब लॉट मतलब होता बड़ा बात करना तो बड़े इस तत्रस पर बात आपको सुनाई देगी अपर दूर तक सुनाई देगी लौडिश्पीकर है तो अहां पर भी बीच में लागी चुंबक के द्वारा किसकी रूप में चेंज करें गए अ는데 के जए और द्वारी बाहर निकले गी तो बो किसमें चेंज कर रहा है अगा-गई-ज मैंक्रोफ सोन का बोल देते हैं तो जिसमें फॉन के निकलने वाली बिद्धत उर्जा ग्रूप में बहँ आती हम लोग हलो हलो करते रहते हैं आँगे चल लेते हैं सोलर सेल या सौर सेल भी बोल सकते हैं उसको सुद्ध हिंदी में सोलर सेल तो सोलर सेल अब भी रहत हमें बनाने की कुछ इसकी है यहां पर यह बना हुगा है आजकर अपने भारत में इसको काफी बढ़ावा दिया जारा खासका दोहजा पंदला के पैस समझोते के बाद जो हम सारे कंटेंट सा अपने लगे रहते हैं तो वो सौल उर्जा को किसमें चेंज कर देते बद्धत उर्जा में हम सब को एक क्वेश्चन है कि पूरी पर ऊर्जा का एक मात्रसोत कौन सा है तो आप बोलेंगे तीक है रात को भी हम लोग जो ट्यूब लाइट बगए बगए ब करके उपयोग करते रहते हैं तो काफी इजी पॉइंट अब ऐसे पर हमारा मन था बताने का सब्सक्राइब बता दिया अब आपको सुनना है तो अच्छा लगा तो ठीक लगा नहीं लगा तो हमें बापिस कर देना कमेंट बॉक्स के माद्दें उसे ठीक है किसला आपको हम नई वाला फेक्ट बापिस की है हम रख लेंगे उठाके ट्यूब लाइट पर चलते हैं वह फ्लॉफ हो गई थी लेकिन हम लोग अपनी दमाग की ट्यूब लाइट जलाने से उस पिच्छर को देखके तो ट्यूब लाइट बिदुत ऊर्जा को प्रकास ऊर्जा में अच्छे से च्छे उत्यूब लाइट जो इसमें चेंज करती प्रकास ऊर्जा में और सब और संक्रण यहम पे काम कर रहे हैं पर बिद्दूद मोटर बिद्दूद ऊर्जा को यां वीयृ नियुक्त रखा था जैसे इस में लोग सब देते हैं तो इसकी पंकी घूमती है तो विद्यूत मॉटर विद्यूत ऊर्जा को या अंत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है यह जी पॉइंट है अब विद्यूत बल्व की बात करने तो विद्यूत बल्व को आप लोग जब जलाते हैं ठीक है विद्यूत बल्व को जब आप जलाते हैं तो आप कैसे जलात कrethषा होगा हमने तो अपने क्वार्य सागर में कई वार देखा है बशात का मौसम होता है ध्यज्ट को बता कि तो आते हैं है सब के बशात के म Casey में हम लोगो करारी-करारी फूसमी फुल्की खाने का बहुत раз होता ठड़नाने काँ थे फुल्की को दिखाना नहीं फुल्की के अंदर जो moisture बैठ रहा थीक है ना उस moisture को अधरता को बल्ब से उत्प्णुन के होने वाले प्रकास से बापस बास्प में चेंज करके कहा नकालना है बाहर तो बल्ब से उत्प्णुन हीट से जो यहां वहा कि आसपास की जो नमी है जो की धीर-धीर लोकल है लेकिन क्या कर सकते हैं आज कर लोकल है विदूत सयल की बात होड़ से में बूससारे लगे रहते हैं, और तो वहाँ पर दो चीज़े हैं जो अपने एलेक्ट्रोड और एलेक्ट्रोड में यहां लेके जाते हैं वह अपस में यहां लेके जाते हैं वह सबाब कहां पर पढ़ेंगे रसनिक केमिस्ट्री में तो वह रसनिक उर्जा को किसमें चेंज कर रहा है वहां से पर हम लोग अनेर्जी को बाहर से के द्वार घड़ेड़ी चला के रूप में बिद्व दूर्जा को बाहर निकाल लेते हैं तो तौप एक काफी हीजी तो ज़्यादा नहीं रुखते हैं वहले मज पूर्जा को बढ़ता हैं तो टारों को हिलाएंगे तो हिलाने करते के गटि कर रहे हैं और गती वाली और जब लोग आके जब यहांत्रे को ने कुछ वह बचती है तो तो टॉपिक एजी था इस लिसको रवाइस करने का कुछ खास हमारा मन नहीं है ताकि आप लोगों आफ हमसे संबट करना फिर से समझा देंगे अगला टॉपेक है शक्ती कि पुप पिछली चलिए बिआप अब पावर करके तो यहां पे आप लोगेों को याद रखना है बैट कि सक्ति करने पिशले एक गंटे से जब से हम वीडियो बनाए तब से चले जा रहे थे बस सामने भी आए हैं आपके वड़ी सोड़ी काफी बन चुकी है एकदम हंकी वड़ी बन रही नीचे को कमल पतली सीना चोणा आसानी से दस से बारा इंच सीना फुलाएंगे अपनों तो सेंटी कर लेंगे आपको यहां पर एक डाउट क्या बनता परिक्षाओं में तो हम लोगों को ध्यान देना है काद करने की दर सकती है और पीछे हम लोगों ने पढ़ा था काद करने की चमता क्या थी चमता बिगड़ गया है थोड़ा सा लिखने में उर्जा तो जीनिंग में कैसे क्यां बनेंगे चमता जो संबंद और जासे है तो दर का वही संबंद किस्से है तो आप बोलेंगे सकती कार शपा लेंगे बोलो कि पूरा लिए तो पर तुम्हें आप सबको पता है मैं मैं चापी जाड़ा आने वाले हैं और देनिंग काफी अच्छा रहता है तो जहां प इस करते हैं लागी कॉमपोपोटीशन को कम कि जा सके जे सके तो कार ने कंकी क कèse दर आना है समय मतलब मतलब सेकें तर लुखे लिए पछे रहे में थाजीですか और पिर समय का मास्रुद और समय का मात्रा क्या हो जाएगा सकती का मात्रा हो जागा जूल परती सेकेंड तो यह उन्य वो नहीं कैसे का द्वारा के लिए इसको निकल के हैं घुसा-घुसा मार सकते हैं सायद यह उसका समय लगना मात्रक सक्ति का क्या है वाट का संक्यत कैसे व याद रहें कहीं कहीं गलती समय के स्मौल क्यार के बड़तना है, शक्ति को वाट का संक्यत क्या है जिसे Ijeнимit, जिनका नाम था बोठ ना के इनकी भॉठ लगी थी नरा ने किसी की बोठ लगाई थी तो जेम्स वॉठ के सम्मान में रखा गया है तो ही से ले हैं पर पर डॉक्टर का चांद लिखा होता है तो ये भी तो किसीने किसी के चांद होंगे, तो अब मात्रक आप लोगों को पीछे याद करा दिया, सूत्र भी आपको याद रखना है, नुमेगल कॉस्चन भी हमने कुछ डाले हैं आप लोगों के लिए, तो सक्ति का सूत्र बनेगा कारवटे समये, और मात्रक बन जाएग अधि नहीं बताया तो आप बता देते हैं, ठीक है, इसके लिए स्वारी सक्ति वांदर नहीं बताया दी, तो एक जूल बढ़ावर होता है, दस क्रूपर साथ अर्ग, ठीक है, यह संबद में पूछा रहा हमने है, जहां तक आप लोगों को एक न्यूटन बढ़ावर दस क साथ अर्ग, तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं हमने वाट को किसमें चेंज करने की कुशिस की है, अर्ग परती सेट्ड में, तो कैसे आपको पता है, जूल की वैल्यू अर्ग के रूप में क्या होदी, दस क्यूपर साथ, तो हमने जूल की जगह पर यह लिख दी, दस साथ आते हैं सक्ति का सामाने तह बेवारिक मतलब क्या वाट है तो सामान तह एक वाट है तो आप उस एक वाट को किलो वाट बोलते हो तो आप सब को लो बीडियो का मतलम ही क्या होता है किलो का मतलब लिःओं के ध्यान से पढ़ी और हमारे जो वीडियो के लाइक हैं और आप कोई हाँ करते समय एक हजार या एक किलो वाट का ही और को नहीं नहीं वर्ट हैं उसी पेकार से हमने हम 20 अवच्छा का पर बताया है North तो आप वीडियो की जगा किस में देखें तो आपको मेगा और 1 MW का मेगा वाट का यूज हम लोग कहां पे करते हैं, तो आप बोलेंगे हम लोगे भारत में, किसी भी बड़े देश में राज्य में जब जैसी कोई चोटी चीज मतलब जैसी आवस्य चीज को उत्पादन किया जाता है तो बहुत ज़्यादा हम लोगों को तो हम लोगों का वाट नहीं सकती का है को बड़ा मात्रा क्या बनेगर मेगा बार्ट जिसमें मुखकता हम लोगों को बड़े बड़े देश वेख्ट करेंगे जैसे बापने बूरे भार्त की जो बिद्दो चंता के उत्पादन है लवक बाइस से तेईस लाख मेगा वाट के आसपास रहती है पूरे बर्स भर में तो उसी प्रकार से तो आपको बस यह आज रखना मेगा वाट कार्थ क्या मेगा आप लोग ने बताए हमाई लिए पीछे कि मेगा गार्थ होता है तो यह आप लोग आसानी से याद करके समझ सकते हैं और तब भी कोई डाउट है तो आप लोग आप लोग को पता है कीजिए प्यादा तकि मज़ आ है सकती की थोड़ी सी और बात करते हैं चत्व चंच को आप नों सुनने को मलता है सक्टी की यह कोई फेमस मांत्र अप नहीं लिखामने वहाँ पे अस्वरा सक्थी जिसको आप इंगले हैं प्रती हम ब्लब बोलने एक प्रकार से तो जैंब वार्ट के दौरा किया गया था या दीया गया था ठीक तो एक अस्वशक्ति का नर्धान के तो एक से सक्ति को हम लोग दोग सामानता सास्वच्छीज Watt के रूप में जानते हैं तो वो सास्वच्छ्छ्छ्ट जो वॉड़ थिया उसको कभी पूरा इस प्रकार से यह हमारे एक प्रकार से FPS पद्दी का मात्रक है LBS जहां पर LBS को कोई खास फुल फॉर्म नहीं होता बस एक लेटन भासा का सब्द है इसके पास अभी समझाने के लिए हमारे पास ज्यादा सब्द नहीं है आप लों के पास कुछ खास हो तो आप लोग कमेंड बॉक्स में डाले किसा ऐसा होता है हमेरिके एक पिक्चर मिली इसके संबंदित के पावर का एक और मात्रक प्रती सेकंड जो की एक होड्स पावर मतल फλेश्त है मैं से तो जब हमारा गोड़ा पाससोपचास पाउंड की चीज को पासाज्ट प्रता की चीज को एक फीट खिसकाता है तो कितनी एनर्जी खरच कर देगा वह सबको पता है एक पाउंड ब्रावर कितना होता है जहां तक पीछे बताये था एक होड़ शार चार मतलब क्या होता आपको पताया गया है बाहर का सूत्र क्या होता है एम जी मतलब जब बमान गुणा गुड़ती उत्वड़न तो वह लिखा ना कि मिली ग्राम लिखने तो आप लोग सुचें साल विएस का मतलब मिली ग्राम है तो यह भी याद रखें थ्वास नया पॉइंट है तो 550 फुट LBS fps पर दिदी का मात्रख है ना कि CGS का आंगे चलते हैं 746 को यदि आप लोग सास्सोच्यालीस को यदि हम लोग 10Q पर मानस सास मनदब सीदी वात है इस वाट को हम लोग किसमें लेके चले गए हैं अलग सेकंड में पीछे यह आप लोगों ने पढ़ा है कि एक वाट का ही अर्थ क्या है दस की उपर प्लस सेवन अलग पर सेकंड ऐसी कुछी ने लिखी मिलती है मोशली बुक्स बगरा मैं आप लोगों कोई भी डाउट ना छोड़ते हो इसको पूरा कम एक्स्प्लेंद करने की कोशिस की है कि 746 वाट को यदि आप लोग अलग सेक अब अधि आपकी एक्षा है कि हम लोग यहाँ पर एक किलो वाट में लेके आए इसको एक किलो वाट में लेके जाए तो किलो का रथ क्या होगे 1000 वाट की वैल्यू आपने 746 और इससे भी भाग लगाया है तो हम लोगों को मात्र कितना मिलने वाला है 740 थोड़ी सी प्रिं होता है एक हार्स पावर तो एक हजार एक हजार वाट अर्था एक हजार एक किलो वाट का मीनिंग क्या होगा एक हजार बटे 740 मत्द आपको समझाना काफी आसान होता है यह भी एसन तो तो आप लोग मत करना हो समझा उसको तो watt second कैसे निकलेगा तो आप सब को याद है कि watt बाट नहीं लिखना What लिखना. वाट तो लोगों को अपने paper फिर से बाट निकल रहा है तो हम लोगों को याद सक्ती का मात्रबा होताWhat, सक्ती का सूत्र क्या था कार्य बटे समय था तो कार्य का मात्रबा क्या था जूल और बटे में कौन लिखेंगे आप सेकंड तो जूल का एक और मात्रक क्या बन जाएगा तो यह आप यहां से है कि वाट सेकंड की रूप में हमने आप लोगो क incarnation की कोसिष की है सूथ दिखाने वाट सेकंड रहे खेंगे यहाप यहाप और एक सेकंड उसका रथ क्या एक ह hunting वहादि अब गंटा करते हैं तो हम लोगों को यहाद है कितने घंटे होते हैं तो आप बोलेंगे एक सेकंड में SEC का मतलब second में आगी सामनता S लिखते हैं एक सेकंड में एक बटे 3600 क्या होते हैं घंटे होते हैं है एच का मतलब घंटे हैं तो जैसे आप लोग इस सेकंड को घंटे में लेके आओगे तो आपको 3600 से भाग लगाना पड़ेगा और 3600 यहां पर पहुंचके एक जूल को बना देगा 3600 जूल बना देगा तो लोगों से परिक्ष्छा में एक question पूछा है इतना नंबर पहले बात में समझाएंगे पर इतना वास साथए अपने सेकंड को बस किसमें चेंज कर दो गटे में और सथी उसी परकार से आप चाहते हो अब वाट की जगह पर क्या आ जाए किलो आजाए तो आपने यहां पर वाट में 1000 से गुना कर दिया है 1000 से गुना कर दिया है तो 2000 से गुणा करने पर आपको kilo दिखने लगेगा और 1 kilo watt घंटे का अर्थ हो जागा अर्था आपने यहां पर 3600 में इस 3600 वाली रासी में 1000 से और गुणा कर डाला अपनी life को बनाना जिंगा लाला तो 3600 गुणा 1000 और 7 में आपको सामने जूल लिखा गी रहा है तो आप यह पूरा मात्रक जूल में चल रहा है तो इसको आप लोग यह इस वाले फॉर्म में क्या लिखता है तो यह कैसे लिखता है आप लोग देख पार है एक और दो तीन चार पांच तो पांच च्छ गोणा तो आप लोग देख पार है यहां पर क्या हुआ है दस से गोणा और दस से भाग तो यह इसको भाग देगा तो थ्री पॉइंट क्या रिखेगा शिक्स और यह यहां जाके दस कूपर कितने की खाट बना देगा प्लस की छे तो आप लोग एक किलो वाट घंटे को ही किस कितना जूल होता है तो यह भी कॉश्चन परिख्चा में देखा गया है इसलिए हमने टॉपिक थोड़ा सा लेंदी और बोरिंग होने के बाद भी यह वाली चीज शेयर की पीछे तो बहुत मज़ा है हम लोग जब घुड़ा रहे थी तो यह टॉपिक थोड़ा सा लेंदी आप लोग कीजिए और हम संपर कीजिए तो कुछ कॉश्चन करने के लिए पीछे इस चैप्टर में जो फार्मॉले सीकहे हैं उनके कुश वैर करने की नहीं करने के प्रियास की यहाँ पर दीखते हैं को बनता है कर यह नहीं बंता है बीस किलोग्राम की बस्तू पर 40 जूल विध्यूल का कार करके कितना भेक् प्राप्ट की अर्ज़क्र Brussels और अर्थात मान कितना दिया गया है तो आप बोलेंगे सब 20 kg दिया गया है, 40 J के लूप में हम लोगो क्या दिया गया है, कारे, और आप सब को पता है, कारे ही क्या होती, उर्जा, में तो इसी चीज को सिखाने के लिए हमने आपको ये वाले सुत सवाल दिखाने की कोशिस की है, तो कारे ही उर्जा है, और जूल दिया गया है, और आप से क्या पूछा गया है, बेग पूछा गया है, कारे को तो आप लोग डबलू लिखते हैं, उर्जा को अम लोग E लिखते हैं, और बेग को अम लोग क्या लिखते हैं, वी लिखते हैं, तो ऐसा कौन सा सूत्र है, जहां पर कारे या उर्जा हो और M और V भी हूँ, तो फटाक से आपकी दमाग की बत्ती जली, बलकि ट्यूबलाइट जली, ठीक है, और आपने क्या बोला, सर आपने ही बताया है, गतिज उर्जा भी कार भी है, भले वहाँ पर गतिज लिखा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, सवाल में कहीं पर गतिज उर स्क्वेर, ठीक है, तो आप लोगों को कार के रूप में उर्जा दी गई है, और हम लोगों को M का मान दिया, V का मान पूछा, जो कि यहीं से निकालना आसान पड़ेगा, जो हम लोग पीछे जाएंगे, तो काफी लेंदी भी हो जागा क्वेस्चन, और दूसरी चीज़ों है, फिर अपनी आँगे जाके कभी-कभी, इस तो उर्जा के सूत्स का भी उपयोग कर सकते हैं, और गटज उर्जा के रूप में आपको कार की वैल्यू कितनी दी गई है, 40 जूल, तो आप यहाँ पर आप 40 जूल रख देंगे, जूल रखने की जोड़त नहीं है, बस मात् इसका झाइए, उस पर इसका भले लगाए, तो जोड़िवर कट जाएंगे, तो चार की वैल्यू कौन बचेगी, इसका गज़ावर, तो यह 4 की इसका बखन गपर है, और यह इसका बखने पर रूट करने पर अपर इसका से लिख देतें, वागी लिखना ही चाहिए हमें, क्या बचेगी दो यह काटना ही लखना चाहिए कुछ लोग जो समझदार ने पीछे दसमी क्लास मन लाओ के पास की है उन लोगों को पता है पर बीकी वैल्यू तो कितने रहे कि दो और बीकी वैल्यू दो आई है तो उसका मात्रा क्या बनेगा तो आप भूलेंगे साथ मीटर पर सब्सक्राइब को यह तो बेग है बैलोसिटी का यूनिट क्या होता है मीटर पर सेकंड तो यह हमारा आंसर हो जागा मीटर पर सेकंड तो कुछ खास नहीं था बस फिर से वह एक चीज़ बोल देंगे कि कार ही और यहां पर हम लोगों को मान दिया गया था भी का मान एक और कॉश्चन है चोटा सा दस सेकंड तक तीस वाट की सक्ती से कितनी ओर्जा खर्च होगी तो कॉश्चन एजी बन गया है गलती से साफ सब्द में लिखा है यहां पर सक्ती तो आप लोग सक्ती का सुत्र लगा डालोगे तो तो आसा आउट लाइनिंग करते हैं इसको हम कैपिटल β और से दर्शा रहे थे इसमॉल पीशची 6ति मोओं उर्जा ऊप से के और आप वोलते है 몇 वार-ई-बवार ट्रहा इस इसलिए बतार रहे है था कि अभी औि प्रिक्ष में आगे आप वह कर सकगो जो अब तक नहीं बनता था क्योंग्ट है अब बनना जो अब तक हम लोग नहीं बने हैं बर्दी धारी तो उल्जा की वेल्यू हम लोगों को निकाल नहीं है तो हम लोग कारे की रूप में निकालेंगे क्योंकि आप सबको पता है सक्ति का सूत्र क्या होता है सक्ति का पूर नहीं सक्ति बस पावर का सूत्र क्या है कार कारे करने की दर का ही अर्थ है बटे में समय लिख देना हार मुंद ना दर छोड़ दिया समय नहीं छोड़ा था तो कारे बटे समय सक्ती कितनी दी गई आपको 30 अब वो लोग अशे फिर से आपने और जागी जागा तो आपको फिर से बोलें यह सक्ती यानि और जाही कार है तो हम लोग उर्जा की जानी उर्जा की मान पूछा गया है तो हम लोग कार का मान निकालेंगे और वोई उर्जा कहलाएगी तो कार को कार ही रहने देते हैं और चाहो तो आप लोग एक्छा है तो उसको हम उर्जा लिख देते हैं हापे क्योंकि कार को ही उर्जा लिखा ज सब्सक्राइब नहीं की थी तो हम लोगों ने कारण से आप लोगोंने उर्जा को कारण या कारगूर जमान के अपना सवाल कर डाला तो काफी इसी प्रकास हम फिर से बोलने के साइंस अभी भी हम लोगे मद्वदेश की वरिक्षा में काफी हित्तक सुरुआती इस तर पर है बस जहां पर थोड़ा सा हम लोगों से स्मार्टनेस की अपिक्षर की जाती है कि सब्दो होती है तो लगायए बल का मान गयाँ करें तो हमारी अक्षा तो यह है कि आप लोग इसमें हम आपको हेंटे देते हैं यहाँ पर काल लिखा है बिस्थापन भी लिखा है नहीं ओंपार की लखा तो इसको आप लोग स्कृिन-स ओपर होगा का तो इसको आप लोग लेकर पूर्जा खर्च होती है तो विस्थापन का मान क्या होगा सब को पता है का रबावार बल्गोणा विस्थापन हम हिंटी भी दे रहे हैं ताकि आप लोग सही प्रकार से इस क्वेश्चन का अंसर हंट कर सकें तो हिंट से किए हंट और बर्दिधारी बनिये ताकि कोरोना काल में हम लोग को य्णि पढ़े हैं तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए आप लोगों की सफलना के लिए दूआ करते हैं और विदा अगली ग्लास में आप लोगों से मिलेंगे बेस्ट अप लग